नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। तो तुला राशि वालों दोस्तों सावधान। दोस्तों, आने वाला यह 24 घंटे का समय आपकी बहुत कठिन परीक्षा लेने वाला है। अपने दोस्तों, कभी सपने में भी कल्पना नहीं की होगी। क्या आपको अपने जीवन में जीते जी ऐसा दुख भी देखना पड़ेगा? जी हां दोस्तों, आपका कोई अपना ही आपको पीठ पीछे बहुत बड़ा धोखा देने वाला है। यह 24 घंटे का समय आपकी खुशियों को उजाड़ कर रख देगा। आज की इस वीडियो में दोस्तों, हमने आपको तीन ऐसे बड़े राज बताए हैं जो सुनने के बाद आपका कलेजा भी कांप उठेगा। बस दोस्तों, आप आज के इस वीडियो को अंत तक देख लेना। यह वीडियो आपके लिए किसी वरदान से काम नहीं है। मैं गारंट देता हूं कि जो भी जातक आज इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, उसकी जिंदगी में तीन ऐसे चमत्कार बदलाव आएंगे जिसकी आपने कभी कल्पना नहीं की थी। बेटा, मैं जानता हूं तुम अपने जीवन में बहुत परेशान हो। पिछले कुछ सालों से तुम बहुत मेहनत कर रहे हो, लेकिन तुम आगे नहीं बढ़ पा रहे, तुम जीवन में सफल नहीं हो पा रहे। लेकिन बस अब तुम्हें चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब तुम्हें परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अब तुम्हारे जीवन से सभी दुखों का सर्वनाश होने वाला है। तुम बस वीडियो में बताई गई मेरी बातों को ध्यान से सुन लेना, क्योंकि इन 24 घंटे में परमात्मा तुम्हें बहुत बड़ा मौका देने वाले हैं। देखिए, हमें अच्छे एवं बुरे दोनों ही वक्त के समय समय पर संकेत प्राप्त हो जाते हैं, लेकिन हम उन संकेतों को समझ नहीं पाते। आने वाले अगले 24 घंटे में आपके जीवन में जो घटना होने जा रही है, उसका संकेत अब आपको मिलेगा। आपको बस उसे समझना है और कौन सी सावधानी आपको बरतनी है, ये तो आज हम आपको बताई देंगे। वीडियो की शुरुआत करने से पहले यदि आप भी मां दुर्गा के सच्चे भक्त हैं तो बिना देर करें, अभी के अभी आप इस वीडियो को एक प्यार भरा लाइक कर दीजिए। उसी के साथ जो भी भक्त सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में तीन बार जय मां दुर्गा, जय मां भवानी, जय माता भद्रकाली लिख देगा, अगले 24 घंटे में उसे भक्त की सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। बेटा, मजाक मत समझना, तुम्हें यकीन ना हो तो एक बार कर कर देख लेना। अभी तक जिन भी भक्तों ने ऐसा किया है वह हमें बताते हैं कि गुरुजी, हमारे जीवन में बहुत चमत्कार हुए हैं, हमारे जीवन में बहुत अच्छे अच्छे बदलाव आए हैं, हमारे सारे रुके हुए काम बन गए और पैसों की कमी भी जीवन से दूर हो गई। तो एक बार तुम भी कर कर देख लेना दोस्तों। आने वाले इन 24 घंटे में आपको किसी अपने ही करीबी व्यक्ति से बहुत बड़ा धोखा मिल सकता है। देखिए, आपकी राशि वाले जातकों की सबसे बड़ी गलती, सबसे बड़ी भूल यही है कि आप जब भी किसी पर भरोसा करते हो तो आंख बंद कर कर बहुत ज्यादा अत्यधिक भरोसा कर लेते हो। उसे व्यक्ति को अपने जीवन के छोटे से छोटे, बड़े से बड़े सारे राज आप खुलकर बता देते हो और यही आपकी सबसे बड़ी भूल हो जाती है। आपको इन 24 घंटे में अपनी बातों को, अपने राज्यों को गुप्त रखने का प्रयास करना है। चाहे सामने वाले व्यक्ति आपका कितना ही करीबी क्यों ना हो, कितना ही अपना क्यों ना हो।
लेकिन आप उसे व्यक्ति को अपने जीवन के तमाम महत्वपूर्ण राज ना बताएँ, क्योंकि आप नहीं जानते कि उसके दिल में क्या चल रहा है, उसके मन में क्या चल रहा है, वह ज़िंदगी के किस मोड़ पर आपको कौन सा धोखा दे दे, यह आप नहीं समझ पाते, क्योंकि आप हृदय से बिल्कुल कोमल हो। आप इस दुनिया में हर किसी पर विश्वास कर लेते हो, लेकिन यह दुनिया आपका बहुत गलत तरीके से इस्तेमाल करती है। इसीलिए दोस्तों, बस जितना दुख देखना था, आपने देख लिया। अब आपके जीवन में और कष्ट में नहीं आने दूँगा। दोस्तों, आत्मविश्वास से अब भरपूर रहेंगे। आलस्य आपके अंदर अगर हो तो उसे मिटा दीजिएगा। और आपके घर का जो उत्तरी पूर्वी कोना है, जिसे हम लोग ईशान को या इष्टकोण भी कहते हैं, इसका महत्व आप जरा ध्यान से सुनिए। कहते हैं, यही वो कोना है जहाँ तीन देवता निवास करते हैं, स्वयं ब्रह्मा, विष्णु और महेश। यही वो कोना है जहाँ पर तैतीस कोटि देवी देवता निवास करते हैं, इसे ईशान को कहते हैं। ये घर का उत्तरी पूर्वी को ना होता है। यही पर पंडित हमें मंदिर बनाने की भी सलाह देते हैं, क्योंकि यहाँ पर भगवान रखना बड़ा शुभ होता है। है लेकिन दोस्तों, क्या हर बार परिस्थितियों ऐसी होती है कि हम घर के ईशान को को सही रखते हैं, साफ रखते हैं, यहाँ पर मंदिर बनवेट हैं, क्योंकि हर किसी के लिए संभव नहीं हो पता कि वो इतनी जगह मैनेज कर पे। लेकिन आपको ध्यान किन किन बटन का रखना है। सबसे पहले आप वहाँ पर मंदिर नहीं बनवा रहे, कोई बात नहीं, लेकिन उसे जगह को आपको खाली रखना है। उसे जगह पर व्यर्थ का समाज या फिर कोई ऐसा समाज जो कि हटाने का है, कबाड़ का है, नहीं रखना है। साथ ही साथ उसे स्थान पर रोजाना सुबह के समय पूछा लगाना है, झाड़ू लगानी है, यानी उसे स्थान को गंदा नहीं रखना है, साफ सुथरा रखना है है। और अगर आपसे संभव हो पे तो शाम के समय हर अपने घर के ईशान को पारक शुद्ध देसी घी का, गाय के शुद्ध देसी घी का दीपक आप जलाएँ। इससे क्या होता है, जो वह कोनी में देवता विराजित है, वे सदैव प्रश्न राहत है। आपके ऊपर जी वजह से आपके कम बिगड़ने नहीं है, रुकते नहीं हैं। माता लक्ष्मी की कृपा आपको लगातार मिलती रहती है। तो ये चीज आपको जीवन में समझ करके इन्हें थोड़ा ध्यानपूर्वक करना होगा, परिणाम आपको भी मिलेगा, चिंता की कोई बात नहीं है। इसी के साथ कार्य क्षेत्र में परिवर्तन संभव है। यहाँ पर मेहनत की अधिकता रहने वाली है। माता का सानिध्य और सहयोग मिलने वाला है। आपके अंदर आत्मविश्वास जो है वो बड़ा जबरदस्त रहेगा। लेकिन कई बार दोस्तों क्या हो जाता है, यही आत्मविश्वास हमारे लिए मुसीबत भी खड़ी कर देता है, क्योंकि जब इंसान का एक कम बनता है तो वह इतना घमंड नहीं पलटा, लेकिन जब उसके आत्मविश्वास से बहुत सारे कम बन जाते तो उसके अंदर घमंड आ जाता है और वो ओवर कॉन्फिडेंट हो जाता है।
अति आत्मविश्वास माने लगता है कि मैं तो एक आम बड़ी आसानी से कर सकता हूँ। तो यह चीज जीवन में दिक्कत देती है क्योंकि मैं श्रेष्ठ हूँ, यह आत्मविश्वास है, लेकिन केवल मैं ही श्रेष्ठ हूँ, यह अहंकार है जो इंसान का सर्वनाश कर देता है। आने वाले सात दोनों में आपकी वाणी का प्रभाव बढ़ाने वाला है। ये जो आपकी वाणी है, इससे आप लोगों का दिल जीत अपने में भी सक्षम रहेंगे और दिल तोड़ने में भी सक्षम रहेंगे। तो आपको शब्दों का चयन कुछ इस प्रकार से करना है। ये बात आप खास तौर पर ध्यान रखें। इसी के साथ किसी धार्मिक सत्संग कार्यक्रम में जाना हो सकता है। आपका रहन सहन में थोड़ा आशाएँ आप महसूस करेंगे और संपत्ति में आए में बढ़ोतरी हो शक्ति है। नौकरी में भी स्थान परिवर्तन संभव है। दोस्तों, घबराना बिल्कुल भी नहीं है और क्रोध बहुत आएगा। मंगल के ग्रह परिवर्तन के कारण क्रोध की मंत्र बहुत ज्यादा आपके जीवन में रहने वाली है। इस बात पे भी आप ऐसा बर्ट करेंगे मानो कि स्थितियाँ बहुत ज्यादा खराब हैं, तो वहाँ आप थोड़ा संभल कर रहे, क्योंकि गुस्सा आता तो अकेला है लेकिन ले जाता हमारा सब कुछ है। ये बात आप ध्यान रखें। नौकरी में किसी दूसरे स्थान पर आपको जाना पड़ सकता है। आय में वृद्धि होगी। साथ ही साथ दोस्तों, कारोबार में जो विस्तार की योजना है वो अब सरकार होने वाली है। परिश्रम आपका थोड़ा ज्यादा रहने वाला है और घर परिवार में मांगलिक कार्यक्रम हो सकते हैं। वस्त्र आदि उपहार आपको मिल सकते हैं और नौकरी में परिवर्तन के साथ साथ दूसरे स्थान पर भी आपको जाना पड़ सकता है। आयात निर्यात कारोबार में लाभ के एस अवसर आपको प्राप्त होंगे। साथ ही साथ माता का सानिध्य योग आपको मिलेगा। वहां सुख की प्रताप होगी और नौकरी में जहां पर भी आप कम करते हैं वहां पर अवसर का बहुत अच्छा सहयोग आपको मिलने वाला है। वहां पर कम करने वाले जो लोग हैं, जो आपके सीनरी हैं, जूनियर है, सभी आपके कम की तारीफ करने वाले हैं, आपको अप्रिशिएट करने वाले हैं, उत्साहित करने वाले हैं और आपको एक बहुत अच्छा मौका वो आगे जीवन में बने का देने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों, जो शिक्षा क्षेत्र हैं, बात करें अगर आपके पढ़ाई लिखाई के बड़े में, तो अप्रैल का महीना जाते जाते एक कंठस्थ आपको बनाने वाला है, एक मजबूती से दिमाग में लाने वाला है, जहाँ आपकी बौद्धिक क्षमता का, तार्किक क्षमता का एक विकास यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लेकिन कई बार क्या होता है दोस्तों, सब कुछ अच्छा मिल रहा होता है, वह भी इंसान को हजम नहीं होता। और जब हम कोई अच्छा कम करने जाएँगे तो उसे कम में दस मुश्किल आएगी, वो कम इतनी आसानी से बन नहीं पाएगा। लेकिन इसी के विपरीत जब कोई आप बड़ा कम करने के लिए निकलेंगे, बड़ा कम करने की सोचेंगे, तो वह कम बड़ी आसानी से हो जाएगा, क्योंकि वह कम आपको पाप मिलेगा और अच्छा कम आपको पुण्य देगा। इसीलिए दोस्तों, जीवन में एक बात का आपको सदैव ध्यान रखना चाहिए कि भले लाख मुश्किलें जीवन में रास्ते में आए, आपको सदैव अपने कर्म पर अच्छा फॉक्स बनाकर रखना है, क्योंकि यही कर्म आपको तरंगे, यही कर्म आपको निभाएंगे, यही कर्म आपका कम बनाएंगे और यही कर्म आपकी जिंदगी को शानदार बनाएंगे। कर्म ही हैं जो इंसान के आगे हैं, कर्म ही है जो इंसान के पीछे हैं। जैसा उसने बॉय है वैसा ही वो कटेगा। इसीलिए कर्मों को सदा ऊपर रखिए, कर्मों को सदा शानदार रखिए, आपकी जिंदगी बड़ी शानदार हो जाएगी। आने वाला है जो समय है दोस्तों, मुश्किलों से भारत जरूर है, लेकिन इतना भी नहीं कि हम कुछ कर ना पे। आप एक बार ध्यान रखिएगा, अगर आपकी जिंदगी में बहुत ज्यादा मुसीबतें हैं, आपकी जिंदगी में बहुत ज्यादा मुश्किल है, तो आप बहुत ज्यादा घबरा जाते होंगे, लेकिन भगवान थी जो उसके लायक होता है, जो उसके जिम्मेदारी उठा सकता है। दोस्तों, आपको बता दें, आने वाले अगले तीन दिन आपके लिए काफी उतार चढ़ा लेकर आने वाले हैं। इन तीन दोनों में आपके आत्मविश्वास की परीक्षा होने वाली है। जितना आप आत्मविश्वास के साथ फैसला लोग, जितना आप सोच समझकर निर्णय लोग, आपका फैसला उतना सही साबित होगा और आपके आत्मविश्वास में यह बढ़ोतरी होगी। यदि दोस्तों बहुत समय से आपके मन में कोई बड़ा चल रही है, कोई परेशानी है जो आपको अंदर ही अंदर से तोड़ रही है, कमजोर कर रही है, तो आने वाले इन तीन दोनों में आप अपनों के साथ समय बिताइए, अपने परिवार वालों से बातचीत करिए, इससे आपका मन हल्का होगा। आपका ध्यान जो यहां वहां भटक रहा है वो एक जगह स्थिर होगा और आप अपने केमोन पर सही से फोकस कर सकोगे। इन तीन दोनों में दोस्तों व्यापारी वर्ग वाले जातकों के लिए दुख और सुख दोनों ही बराबर आने वाला है। एक और तो दोस्तों किसी बड़ी कंपनी के साथ आपकी कोई डील हो सकती है, कोई मीटिंग हो सकती है, जहां से आपको बहुत अच्छे लाभ मिलेंगे, बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। एक और दोस्तों आपके दुश्मन आपके खिलाफ कोई बहुत बड़ा स्टेडियम रख सकते हैं, आपको अपने दाल में फंसे का प्रयास किया जा सकता है, तो आपको दोस्तों जरा इस समय अपने दुश्मनों से सावधान रहना होगा। आपके गुप्त शत्रु आपके खिलाफ षड्यंत्र बना सकते हैं, आपको अपने दाल में फंसे की कोशिश कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में दोस्तों अगले तीन दोनों में आपको अपनों के साथ साथ अनजान लोगों से भी बचाना होगा। देखिए, अनजान लोग तो धोखा देते ही देते हैं, परंतु इन तीन दोनों में आपके अपने विश्वास पात्र लोग भी आपके साथ चल कर सकते हैं। तो जरा बुद्धिमानी के साथ आगे बढ़ाना। पैसों से जुड़ा कोई कम है, धन संबंधित कोई समस्याएं हैं, कोई शिकायत है, तो उसे खुद सॉल्व करने की कोशिश करें। अपने इंपॉर्टेंट कम किसी और के भरोसे ना छोड़ें, अन्यथा वह व्यक्ति सारे किया कराए पर पानी फिर देगा। दाम्पत्य जीवन में दोस्तों समय खुशहाल रहेगा। पति पत्नी के बीच लंबे इसे चलती ए रही दिक्कतें दूर होगी। इन तीन दोनों में आप अपने जीवन साथी के साथ कहानी बाहर टूर पर, कहानी बाहर हनीमून पर घूमने जा सकते हैं। समय आपके लिए बढ़िया है। थोड़ा पैसा आपका अधिक खर्च होगा, लेकिन ज्यादा पैसे पैसे की चिंता मत करिए। आप कमाते इसलिए हैं, अपने लिए कमाते हैं, तो अपने आप को खुश रखना का प्रयास करिए। उसमें खर्चा करने में आपको कोई कंजूसी नहीं करनी है।
साथ दोस्तों, लंबे समय से यदि आप कारा के मकान में रहते हैं और खुद का कोई घर का मकान लेने की योजना बहुत समय से बना रही है, लेकिन आपकी योजना बार बार दाल जाती है, आपको सफलता नहीं मिलकर रही, तो अगले तीन दिन आपके लिए अच्छे हैं। कुछ ऐसे योग आपके ग्रहण में बन रहे हैं कि आप पहले कम अपने घर के मकान की ओर बढ़ा सकते हैं, कोई नई शुरुआत आप कर सकते हैं। समय बहुत है। यदि दोस्तों आप कहानी बाहर यात्रा पर जा रही हैं तो घर में विशेष रूप से सुरक्षा का ध्यान रखना ऐसा ना हो कि आप बाहर यात्रा पर जैन, उधर घर में आपके यहाँ तले टूट जाए। इसीलिए दोस्तों आपको पूरी सावधानियाँ अपनाकर ही घर से बाहर निकालना है, क्योंकि धन हानियाँ के चोरी होने के असर बनते हुए नजर आ रहे हैं। साथ में तो वो आने वाले अगले बहत्तर घंटे बेरोजगार जातकों के जीवन में नए मौके, नए अवसर लेकर आने वाले हैं। बहुत समय से दोस्तों आप काफी प्रयास कर रहे हो नौकरी ढूँढने का, कोई अच्छा व्यापार ढूँढने का, परंतु आप कुछ कर नहीं का रहे, आप कुछ आइडिया नहीं मिलकर रहा, कुछ योजना आपके दिमाग में नहीं आ रही, लेकिन अब आने वाले यह तीन दिन आपके लिए शानदार है। इन तीन दोनों में आपको अपनी योजनाओं पर कम करने का मौका मिलेगा। फॉक्स मान लगाकर मेहनत करना और एक बात ध्यान रखना, जब तक कम पूरा ना हो जाए तब तक उसका ढिंढोरा नहीं पीटना है। आपकी राशि वाले समस्त जातकों की यह सबसे बड़ी गलती है कि आप अपने कम को पूरा होने से पहले ही उसका दिंदुरा पीट देते हैं, जिसके कारण बाद में आपको पछताना पड़ता है। बाद में नई नई मुसीबतें आई हैं, लोग आपको धोखा देते हैं, आपके अपने लोग ही आपके साथ चलकर देते हैं। साथ ही दोस्तों, साझेदारी में कम कर रही जाटकों के लिए समय शानदार है थोड़ा मार्केटिंग पर। यदि आप ध्यान डॉग तो आपका व्यापार काफी अच्छे से चल पड़ेगा, बहुत अच्छा लाभ होगा। आर्थिक स्थिति में भी सुधार के योग बन रहे हैं। पैसों के मामले में दोस्तों दिन खर्चीले रह सकते हैं, लेकिन घर परिवार के सुख सुविधाओं पर यह खर्च होगा तो आपको ज्यादा दुख ज्यादा परेशानी नहीं होगी। स्वास्थ्य के मामले में या तीन दिन बढ़िया हम रहेंगे, लेकिन फिर भी हमारी सलाह आपको यही रहेगी कि स्वास्थ्य को लेकर आपको कोई भी जोखिम नहीं उठाना है। स्वास्थ्य को लेकर आपको कोई भी रिस्क नहीं लेना है। छोटी मोटी परेशानी को भी इग्नोर ना करें। स्वाद दोस्तों, परिवार में यदि कोई बुजुर्ग सदस्य है तो इन तीन दोनों में उनका आशीर्वाद जरूर लेना। यदि आप किसी महत्वपूर्ण कम से बाहर जा रही हो, यदि आप इस दुनिया में अपना परचम लहराना चाहते हो, तो बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद आपके लिए तरक्की के द्वारा खोल देगा। तो उनका आशीर्वाद लेकर यदि आप कोई भी महत्वपूर्ण कम करोगे तो आपका कम पूरा अवश्य होगा। साथ ही मित्रों, आने वाले इन तीन दोनों में विद्यार्थियों को परीक्षाओं में काफी अच्छे परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। यदि आपने हाल ही में कुछ परीक्षाओं की तैयारी करी है, हाल ही में दिया आपने कुछ एग्जाम्स दी है, तो आने वाले बहत्तर घंटे आपकी परीक्षा में सफलता लेकर आएँगे। तो दोस्तों, थोड़ा ध्यान अपना करियर की ओर केंद्रित करना होगा। देखिए, इस उम्र में ध्यान भटकना लाजमी है। इस उम्र में इधर उधर हमारा ध्यान भटक ही जाता है। ऐसे में दोस्तों, आपको अपना पूरा फॉक्स, अपना पूरा ध्यान अपनी पढ़ाई पर लगाना चाहिए, अपने करियर पर लगाना चाहिए। आपका जो गोल है, आपका जो टारगेट है, उसे पूरा करने का प्रयास करें। तभी दोस्तों आपको सफलता मिलेगी, तभी दोस्तों आपको परिणाम मिलेंगे। इधर उधर ध्यान भड़काने ना दे, यहां वहां की परवाह ना करें, लेकिन जो होना था हो गया।